पवन सिंग तो पवन सिंग है पवन सिंग के दिवानों की कमी नहीं है पवन सिंग जो कुछ करते हैं उनके फैंस उन्हें हाथ हो हाथ लेते हैं अब आपको ये बता दे कि पवन सिंग ने क्या खास किया है पवन सिंग ने दो नए कृतिमान स्थापित किये हैं दो नहीं तीन तीसरा हम आपको बाद में बताएंगे पहला है उनके फिल्म सत्या का एक गाना जो है आमरपाली और उनके बीच राते दिया भुता के जिसने योटूब पे नया कृतिमान स्थापित किया है पहली बार किसी भूझपूरी के गाने ने 350 मिलियन का आकडा क्रोस किया है जी हाँ ये भूझपूरी इंडस्ट्री के लिए बहुत बड़ी बात है और ये पवन सिंग के फैंस के लिए गर्व करने की और अब बात करते हैं दूसरे किर्तिमान की तो दूसरा किर्तिमान भाई पवन सिंग ने फिर से रच दिया है इस बार किर्तिमान उन्होंने काजल रागवानी के साथ रचा है और उनकी फिल्म का नाम है मैंने उनको सजन चुन लिया इसके ट्रेलर को लोगों ने काफी पसंद किया अब इसके गाने को आरा का उठला ली जो आज कल यूटूब पे खुब दूम मचा रहा है इस गाने ने एक दिन में 2 मिलियन का आकडा क्रॉस किया यानि आप कह सकते हैं इस गाने को मैं 24 घंटे में 20 लाख लोगों ने देखा है साथ ही तीसरा कृतिमान पवन सिंग के लिए ये है कि मैंने उनको सजन चुन लिया का ट्रेलर भी दर्शुकों ने खुब पसंद किया है उनके फैंस ने इसे सिर्फ 24 घंटे में एक मिलियन से भी उपर का आकडा दिया है यानि कि 24 घंटे में इसे तकरीबन 10 लाख से भी उपर लोगों ने देखा है ये पवन सिंग के फैंस की दिवानगी ही है कि पवन सिंग का या फिर कोई ट्रेलर आए या फिर कोई स्टेज शो हो या फिर कोई फिल्म आए उसे हाथों हाथ लिया जाता है इसलिए तो भोचपूरी की सारी हिरोई ने पवन सिंग के साथ काम करने के लिए बेताब रहती है भोचपूरी जगत की होट और मसालेदार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल लब हुए